अगर इस स्टोक में हमें गरावाट देखने को मिल रहा है तो हमें खरदारी करना चाहिए और दोस्तों 2800 रुप्य के स्टोक हमें रफ ली 4100 के आसपस में गया और दोस्तों वहाँ से इस स्टोक में फिर से गिरावाट हुआ जिसके वह यह से इसका प्राइस रफ ली 31 के आसपस में आया लेकिन वहाँ पर भी हमने विडियो पने के डिस्कस क्या था दोस्तों अगर इस stock में हमें selling pressure देखने हो मिल रहा है तो हमें छोटा-छोटा quantity खरदारी करना चाहिए क्योंकि future में इस stock में strong rally देखने को मिलेगा क्योंकि इसका yearly and quarterly revenue and net post graph काफी संदार है और दोस्तों फिलाल इसका price 5000 के आजपस में trade करती हो देखने हो मिल रहा है तो आप लोग समझ सकते हो इस stock अभी तक jackpot की तरह साबित हुआ है और दोस्तों इसका अगर share price की graph की बात करें तो हमें सा upper 10 में ही देखने को मिलता है अगर इस stock में हमें कभी-कभी graph देखने को मिलता है तो आच्छा कैसा औसर होता है खरदारी करने का तो चली इस stock से सारा information एक बार देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों पिछली 1 मंत की बात करेंगे तो रपली 4% का यहाँ पर गिरावट का figure है पिछली 6 मंत की बात करेंगे तो यहाँ पर रपली आच्छा का सा मुनाफ़ा का figure देखने को मिल रहा है जो कि काफी सांदार है और दोस्तों पिछली एक साल की बात करेंगे इस का price अग्रावट का तो यहाँ पर गियाराव परस्न के आच्परस का मुनाफ़ा है जो कि यह भी अपने आप में काफी strong है हलाकि दोस्तों पिछली 5-1 की बात करेंगे तो पिछली 5 फिर में इस स्टोक में 63% के आजबस का मुनाफ़ा का फिगर में देखने को मिल रहा है हलाकि दोस्तों सबसे अधिक दुन की बात करेंगे इसका प्राइस ग्राप का तो यहाँ पे स्ट्रोंग मुनाफ़ा का फिगर है जवरदस्त है और दोस्तों इसका प्राइस ग्राप देख सकते हो कितना संदार तरिके से देखने को मिल रहा है हलाकि दोस्तों बीच बीच में स्ट्रोंग यहाँ पे सेलिंग प्रेसर भी देखने को मिला था लेकिन दोस्तो every ground के उपर हमने वीडियो बना के discuss किया थे दोस्तो इस stock के उपर हमें focus बना के रखना चाहिए तो यहाँ पर मैं discuss कर रहा हूँ आप लोग से Britannia Industry Limited के regarding यहाँ बात करेंगे इसका revenue के regarding तो इस सल का सबसे highest यहाँ पर revenue graph है पिछली five area graph है every area graph जवरदस्त इंक्रिमिन के साथ में एक sequence wise यहाँ पर देखने को मिल रहा है और दोस्तो इसका net poverty graph की बात करेंगे तो इसका net poverty graph भी इस सल का काफी सांधार है जवरदस्त है पिछली five area graph है every area graph अपने आप में काफी strong है जिसकी ओएस से stock काफी सांधार है तो जिस तरीके से दोस्तो इसका यहाँ पर revenue and net profit and यहाँ पर EPC graph है उस हिसाब से stock में काफी सांधार देखने को मिल रहा है आप लोग इस stock को फर focus मना के रख सकते हो यहाँ पर दोस्तो इसका day one का technical chart की बात करेंगे दोस्तो तो यहाँ पर काफी सांधार इसका technical chart देखने हो मिल रहा है फिलाल जो इसका price एक आच्छा कासा support के उपर यहाँ पर trade करते हो देखने हो मिल रहा है यहाँ से इस stock में strong selling pressure देखने हो मिला इसका price roughly 5500 के आज़ पस में जाते हो देखने हो मिला था और वहाँ से इस stock में strong selling pressure देखने हो मिल रहा है जिसके उज़स से इसका price यहाँ पे 4900 के आसपस में trade करते हो देखने हो मिल रहा है लेकिन दोस्तों यही से इस stock में यहाँ से काफी सांधार तरीकी से यहाँ फिर rally दिखाया था और दोस्तों फिलाल जो इसका price है इसी range में फि anniversary में देखने हो मिल सकता है आप लोग इस stock को फर focus में के रख सकते हो इसका weekly technical chart पी बात करेंगे दोस्तों तो इसका weekly technical chart पी अपने आप में काफी सांधार जबरदस्त यहाँ से जबरदस्त तरीकी से support आमें देखने हो मिला था और यही से इस stock में काफी strong rally देखने हो मिला औ लेकिन दोस्तों यहां से इस stock में जब glamour हुआ तो यहां पर फिर से इस इस list में इस प्राम यहां पर आती हो मिले देखने हो मिला ऑगर दोस्तों यहां से पीर से इस stock में इस paymentnod pos सकता है otherwise यहीं से मैं reverse देखने को मिल सकता है क्योंकि एक यहाँ पर दोस्तों आच्छा का साथ फिलाल में support यहाँ पर देखने को मिल रहा है यहाँ पर बात करेंगे इस इस्टों का market का लोग का figure देखने हो मिल रहा है इस टोक पीरिशु की बात करेंगे तो 55 का आश्यूबर का figure है जोकी industry के पीरिशु की के बात करेंगे दोस्तों यहीं कि जो इसका price काफी attractive है दोस्तों यहाँ प्रिटॉंट की बात करेंगे तो यहीं अपने हाँ काफी 60% से एवफ का figure है return on captain effect का figure भी यहां पे 48% से above का figure है और दोस्तों dividend yield की बात करेंगे तो अपर एपनी 10% का आजपस का figure है हलाकि इसका phase भी रूफीज 1 का figure है और दोस्तों इस stock में promoter का holding 50% से above का यहां पे figure देखने हों मिल रहे है जो कि कोई promoter का share plays नहीं है EPS की बात करेंगे तो EPS का figure भी अपने आप में काफी सहंदार है और दोस्तों debt to equity की बात करेंगे तो 0.98 का figure नहीं के थोड़ा सा debt का figure है जो की कोई खास अधिक नहीं है हलाकि free cash भी बात करें तो यहां पर अपली 1900 कोड के आजपस का figure है काफी strong है और दोस्तों इसका PE issue भी थोड़ा सा हमें high देखने को मिल रहा है तो यहां से थोड़ा मुत हमें correction देखने को मिल सकता है कोई खास अधिक नहीं देखने मिलेगा हलाकि stock future के लिए जवरदस्त है portfolio stock है यहां पर दोस्तों बात करेंगे इसके quarterly sales के regarding तो यहां पर December quarter के sales काफी strong तरीके से में देखने मिला हलाकि दोस्तों यहां पर देखा जाए तो September quarter के according December quarter के sales में थोड़ा से ग्रावाट हुआ था हलाकि दोस्तों operating profit की बात करेंगे तो operating profit में भी यहाँ पर December quarter में थोड़ा समय ग्रावट देखने को मिल रहा है according to September quarter हलाकि net profit की बात करें तो net profit में भी यहाँ पर थोड़ा समय ग्रावट का figure देखने मिल रहा है जिसके इस stock में आजकर थोड़ा से भी quality देखने को मिल रहा है हलाकि दोस्तो इसका yearly sales की बात करेंगे तो इसका yearly sales का figure भी यहाँ पर काफी संदार है every year का और दोस्तो operating profit की बात करेंगे तो every year का operating profit का figure भी अच्छा का सा figure देखने को मिल रहा हलाकि इसका net profit की बात करेंगे दोस्तो तो यह पर net profit का figure भी काफी संदार है every year का और दोस्तों पिछले साल के according इस साल net profit में जवरदस उच्छाल देखने को मिला था हलाकि इस साल के अभी तक का net profit का figure भी strong है हलाकि दोस्तों इसका compounded sales growth की बात करें तो पिछली तीन साल का अच्छा करसा figure है profit growth का पिछली तीन साल के भी एवी strong है और दोस्तों stock price siege की बात करेंगे तो पिछली तीन साल का 14% का siege का return देखने को मिल रहा है हला कि दोस्तों पिछली एक सल में only 8% का आस्पिस का return का figure है जो कि दोस्तों return की बात करेंगे तो पिछली 3 सल का 54% का figure है जो कि काफी सांधार है हला कि दोस्तों reserve की बात करेंगे तो reserve का figure every year का figure अपने आप में काफी सांधार है हाला कि दोस्तों यहाँ पे brewing की बात करेंगे तो थोड़ा depth का figure है जो कि कोई खास अधिक नहीं है हाला कि fix city की बात करेंगे तो fix city का figure भी यहाँ पे every year का जबरदस तरीके से figure देखने को मिल रहा है तो इस stock अपने आप में काफी अच्छा कासा है आप लोग इस stock पर focus बना के रख सकते हो हाला कि दोस्तों यहाँ पे share holder प्रिंग की बात करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों प्रमोटर का holding 51% की आसपस का holding है जो कि FI का holding रख ली 19% का holding है और दोस्तों DIA का holding भी 15% का holding देखने को मिल रहा है हाला कि retail की बात करेंगे तो retail का holding भी 16% का holding है तो यहाँ पे सारा का सरह strong खिलाड़ी है जिस तरीके से qualified institution यहाँ पे FI and DIA का काफी जबरदस holding देखने हो मिल रहा है और दोस्तों प्रमोटर का holding भी जबरदस्त है only retail का holding यहाँ पे 16% के नीचे लिए असर का है तो आप लोग समझ सकते हो सारा का सरह strong खिलाड़ी है जिसके से stock future के लिए आच्छा कास है आप लोग इस stock को फोकस मिना के रख सकते हो यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे अगर यहाँ से इस stock में थोड़ा बुता में ground का figure देखने को मिलता है तो इसका price roughly 4400 के range में आते हो देखने हो मिलेगा otherwise future में इसका price 55,000 के cross करके roughly काफी आगे जाते हो देखने हो मिल सकता है हलाकि इसके लिए थोड़ा से पेसेंस से यह stock अपने आप में जवरदस्त है portfolio stock है दोस्तों में तकर वीडियो अच्छा लगा है तो पीछ मेरे YouTube के सब्सक्राइब की जाएगा तक मेरे जूब वीडियो के निक्स्ट उसके नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा ओ के सब्सक्राइब के सब्सक्राइब की जाएगा है